श्मी गान जी आपके साथ शुरुवात करना चाहती हूँ, इतने दिगज वरिष्ट नेता हैं आप, लेकिन कहा जा रहा है कि बाजपई जी, शर्मा जी, तमाम जितने भी ब्रह्मन हैं, उन सब के होते हुए, एक क्राइसिस आपकी पार्टी फेस कर रही है, अगड़ी जाती क्योंको आपने अपनी साथ फीजदी में समझ लिया है कि वह हमारी जेब में है, लेकिन क्या उनकी नाराजगी और जाती का ये जबरदस्त असर इस चुनाव में आपको सामना करना पड़ सकता है, वो पूछ रहे हैं कि क्या किया हमारे लिए हम लाए सत्ता में, नेशित त बने हैं, और उत्ताप देश में मुख्यमंत्री योगी आधितना जी बने है, सारे विकास के काम को जाती, धर्म, पंत और छेतर से उपर उठकर सब के लिए किया है, इसलिए ऐसा कोई प्रशन जनता में नहीं है कि भारते जनता पार्टी ने हमारे ले क्या क्या और विशे हमारा है, सबका साथ, सबका अभिकास, और सबका विश्वास, अगर हम किसी के लिए कुछ करेंगे नहीं, तो उसका विश्वास कैसे अरजित करेंगे, और जनता का विश्वास अरजित नहीं करेंगे, तो चुनाव कैसे जीतेंगे, हमारा अंतिम पर नाम है चुनाव का ज इससे इंकार नहीं किया जा सकता उत्तर प्रदेश और बिहार दो ऐसे राज्ये हैं जिनमें जाती धर्म दूनों का असर होता है जाती राजनीत के शिकार यह रहें और इसी लिए आज जब कुपोशन का इंडेक्स आप देखती हैं तो फिर बिहार और उत्तर प्रदेश सबस नीचे नजराते हैं कारण यह है कि जाती और धर्म के आधार पर जब को पार्टी यह समझ लेती है चाहे सो एक सो चार रुपए पेट्रॉल हो जाए है पर महिए नजर नहीं आएगी कहेंगे महिए नहीं है तो फिर सहारा क्या है जाती और धर्म इन्हें मालूम हैं कि उसे कम करने के लिए धर्म का सारा है हमारे पास और इसलिए उसको बढ़ाते जाते हैं कुल मिलाकर दुर्भाग यह है उत्तर प्रदेश का कि जो छेत्री दल थे वो भी जाती है धर्म पे आ गए और जो एक रास्टी पार्टी थी वो भी यहां उतर कर आके जाती है और रास्टी पार्टी होने के बहुजूद भी अगर उसके पास से आप धर्म निकाल दें मेरा इशारा भारती जन्ता पार्टी के तरब से और अगर धर्म निकाल दें उसका दुरुपयोग निकाल दें तो आज भारती जन्ता पार्टी की यह हैसियत ही नहीं है कि उत्तरप्रदेश में बड़ी महंगाई बेरोजगारी बड़ी महंगाई बेरोजगारी और देहाद के लोग अगर यहां होंगे तुन्हें आइसास होगा शेहरों को तुन्हीं मेरे खाल से पंड़ी जी को होगा कि छुटा जानवर जानवरों की समस्या है जिनको अन्ना जानवर कह देते हैं राजस्तान में अगर इनसे आप धर्म निकाल लीजे तो भारती जनता पार्टी आज इस इस्तित में हैं कि जनता के बीच जा सके मैं पश्चिम की बात नहीं कर रहा हूं बाजपई जी मेरे बड मैं चालिस साल कि तालिस साल से राजडी देख रहा हूं शथा में भी रहा हूं लंबे दौर से बीपक्षय हूं सथा में एक बीमारी होती है इनको भी है अपके तो सर्वारी पुरानी हो गया याद भी है कुछ उन दिन केंडर में आते रहते हैं प्रदेश पे ठीक है था बैमंती था, उस समय पता नहीं कौन सा चस्मा लग जाता है, कि दिखाई नहीं पड़ती कोई चीज, अब अभी मैं छट की तरफ देख रहा था, ताज के, कि मजबूत बनी के नहीं बनी, जब एक सवाल आया और एक जबाब आया, कि महंगाई नहीं है, तो मुझे लगा कहीं एसनों चाट गिर जाएगे